अगर मैं आपसे एक बात पूछता हूं, डॉक्टर बहुत अच्छा हो, आपको कोई तबीयत आपकी खराब है, डॉक्टर बहुत अच्छा है, डॉक्टर बहुत अच्छी अच्छी बातें भी करता है, और आप उसके पास गए हैं, आपसे बहुत अच्छी अच्छी बातें किया, लेकिन दवा नहीं दिया, दोबारा आप उसके पास जाएंगे? आप उसको अच्छा मानेंगे? आपका ड्राइवर है, ड्राइवर को आपने पंद्रह हजार रुपए में रख लेते हैं, पंद्रह हजार रुपए के आसपास ड्राइवर रखा जाता है, इतना ही यहां पे भी होगा मेरे समझ से, हम भी इतना ही लगभग देते हैं। ड्राइवर को हम एक महीने में वेतन देते हैं, एक बार देते हैं। जब वो डेली सुबह गाड़ी निकालता है तो पैसा मांगता है क्या? बोले जरा। और अगर बोले बाबूजी पांच सौ रुपये लाओ तब गाड़ी निकालूंगा, तब क्या करोगे आप? हटा दोगे आप? थानेदार को एक लाख मिलता है, तहसीलदार को दो लाख मिलता है, कलेक्टर को उससे ज्यादा मिलता है, और वो आपसे पैसा मांगता है तब तो आप दे देते हो। अरे उसको इसी बात के लिए तो दिया है। हवलदार को हवलदार की ड्यूटी करने की तो वेतन दे रहे हैं, थानेदार को थानेदार का काम करने के लिए वेतन दे रहे हैं। जैसे अपने घर में काम वाली आप रखते हो, दो दो हजार रुपए महीने का देते हो आप, और डेली आए और झाड़ू हाथ में ले ले, बोले झाड़ू तब लगाऊंगी जब सौ रुपए आप दोगे। आप दोगे क्या? तो उसको आप नहीं देना चाहते हो। पंद्रह हजार रुपए ड्राइवर को देते हो, लेकिन पांच सौ रुपए अगर रोज मांगे, पांच सौ रुपए दो तब गाड़ी निकालूंगा, तो नहीं दोगे आप। और जिनको लाख लाख रुपए मिल रहा है उनको बड़े आराम से दे देते हैं। हमने कभी सोचा ही नहीं, हमको लगता है यही किस्मत में है, ऐसे ही होता है। अगर ऐसे ही होता है तो बाकी जगह क्यों नहीं होता है? इस देश में जितनी देश विरोधी गतिविधियां हैं, जितनी एंटी नेशनल एक्टिविटीज हैं, सब ब्लैक मनी से चल रही हैं, सब हवाला से चल रही हैं, सब फॉरेन फंडिंग से चल रही हैं। आप नक्सलियों की फंडिंग हवाला से होती है और विदेशी फंडिंग से होती है। आप फंडिंग रोक दीजिए, मैं गारंटी के साथ कहता हूं नक्सलवाद, भ्रष्टाचार खत्म हो जाए, माओवाद जड़ दम तोड़ देगा। मैं एक दूसरा एग्जांपल देता हूं आपको। अभी एक यहीं पे मान लीजिए शेर आ जाए, हम लोग क्या करेंगे? है कोई इससे लड़ने की हिम्मत करेगा उस शेर से? बोलिए जरा। यही एक शेर आ जाए, है कोई हिम्मत? उस शेर को पकड़ के एक महीने उसको पानी दाना बंद कर दीजिए और फिर शेर ला के यहां रख दीजिए।
फिर कोई डरेगा? चलो दूसरा एग्जांपल देते हैं। खली, महाबली खली, दारा सिंह जी नहीं है इसलिए अब खली का नाम लेता हूं। आज की डेट में खली यहां के खड़ा हो जाए, हम में से कोई खली से पंजा लड़ाएगा? और खली का एक महीने उनका दाना पानी बंद कर दीजिए और फिर खली आके खड़ा हो जाए, लड़ोगे नहीं लड़ोगे? लड़ेंगे नहीं, हरा भी देंगे। दाने पानी बंद हुआ तो जो खली महाबली थे वो हो गए नीचे। अरे भैया, सुबह से शाम तक हम लोग अलगाववाद की बात करते हैं, सुबह से शाम तक धर्मांतरण की बात करते हैं, सुबह से शाम तक नक्सलवाद की बात करते हैं, सुबह से शाम तक माओवाद की बात करते हैं, जिहाद की बात करते हैं, मिशनरियों की बात करते हैं, सबकी बात करते हैं। कभी ये नहीं सोचते ये जिंदा कैसे है, ये हो कैसे रहा है। माओवादियों की फैक्ट्री लगी है क्या? बताइए जरा। माओवादी जहां रहते हैं, छत्तीसगढ़ में, बस्तर में, फला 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 जहां भी रहते हैं, उनकी कोई फैक्ट्री है? जोर से बोलिए। नौकरी करते हैं तो उनके दिल्ली, जयपुर, बेंगलोर में बड़े बड़े फ्लैट कहां से आ रहे हैं? कहां से खरीद लेते हैं भैया? खालिस्तानियों की कोई फैक्ट्री है? कोई धंधा व्यापार है? कोई वो नौकरी करते हैं? नहीं। तो इतने बड़े बड़े काम कैसे कर ले रहे? पीएफआई के लोगों को बचाने के लिए 25-25 लाख रुपए फीस लेने वाले वकील सुप्रीम कोर्ट में खड़े हो जाते हैं। पीएफआई के लोगों के पास इतना पैसा है क्या? तो क्यों कैसे खड़े हो जा रहे हैं? कभी आपने सोचा ये क्या बोलते हैं, ललित मोदी एक दे, एक दो हजार करोड़ का घोटाला किया था, कितने का किया था? शायद तीन चार हजार करोड़ का घोटाला किया, नौ हजार करोड़, उसकी खूब चर्चा हुई। लेकिन उसने लूटा तो ये भी दिख रहा है, अय्यासी कर रहा है, हीरोइनों के साथ घूम रहा है, फार्म हाउस खरीद रहा है, जहाज खरीद रहा है। माल्या ने लूटा, उसका भी दिख रहा है, अय्यासी किया, ये किया, वो किया। कभी हम लोगों ने दिमाग लगाया कि अब्दुल करीम तेलगी ने बीस हजार करोड़ का घोटाला किया था, वो पैसा कहां गया? मोइन कुरैशी ने पैंतीस हजार करोड़ का घोटाला किया, वो पैसा कहां गया? हसन अली ने पैंतालीस हजार करोड़ का लूटा इस देश से, वो पैसा कहां गया? भाई ललित मोदी वाला तो दिख रहा है, माल्या वाला भी दिख रहा है, चौकसी वाला भी दिख रहा है, मोइन कुरैशी, हसन अली और अब्दुल करीम तेलगी का तो दिख भी नहीं रहा है, पैसा गया कहां?
इस देश में जो देश विरोधी लेख लिखे जाते हैं, जिनको देख के आप सबको गुस्सा आता है, वो फ्री में नहीं होता। एक एक लेख लिखने के लिए दस दस लाख रुपए मिलते हैं। तो जिसका काम देश विरोधी लेख लिखने से चल रहा है, जिसका घर देश विरोधी लेख लिखने से चल रहा है, वो तो देश विरोधी लेख लिखेगा। तो जरूरत क्या है? फंडिंग रोकना। इस देश में ट्विटर पे ट्रेंडिंग कर, देश विरोधी ट्विटर ट्रेंडिंग करने के लिए विदेशों से फंडिंग होती है, देश विरोधी लेख लिखने के लिए फंडिंग होती है, देश विरोधी अखबारों में लेख लिखने के लिए फंडिंग होती है, देश विरोधी टीवी चैनल पे इंटरव्यू करने के लिए फंडिंग होती है। ऐसा कौन सा देश विरोधी काम है जो फ्री में, वो फ्री में होता है? राष्ट्रहित का कार्य फ्री में होता है। आप जितने लोग आए हो, इसमें किसी को पैसा नहीं मिला है। हम जितने लोग बैठे हुए हैं, इनमें से किसी को पैसा नहीं मिला है। सब अपना अपना समय, अपनी गाड़ी का पेट्रोल खर्च करके आए हैं। देश विरोधी जो मीटिंग होती है वो फ्री में नहीं होती है। मंच वालों को भी पैसा मिलता है, सुनने वा-, वक्ताओं को भी पैसा मिलता है, सुनने वालों को भी पैसा मिलता है। पचास हजार करोड़ की फंडिंग आती है खाड़ी देशों से हवाला के जरिए, और लगभग पचास हजार की फंडिंग आती है पश्चिम देशों से एफसीआरए के जरिए। मिशनरियों की पूरी फंडिंग वेस्ट कंट्रीज से होती है एफसीआरए के जरिए, जिहादियों की पूरी फंडिंग खाड़ी देशों से होती है हवाला के जरिए। इस देश में पांच करोड़ घुसपैठिए बसा दिए गए। पांच करोड़, एक दो करोड़ नहीं। ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या ढाई करोड़ है, यानी दो ऑस्ट्रेलिया के बराबर भारत में बांग्लादेशी रोहिंग्या रहते हैं। मेरी उस पर भी पीआईएल चल रही है घुसपैठियों को निकालने और एनआरसी लागू करने के लिए। कैसे आते हैं? बॉर्डर पे घूस दे के आते हैं, और घूस लेने वाला हमारा आपका कोई भाई होता है। दो हजार रुपए लेता है, एक घुसपैठियों को अंदर करा देता है। आते हैं, दो हजार रुपए दे के आधार बनवा लेते हैं। वो आधार बनाने वाला हमारा आपका कोई भाई होता है। और जैसे ही एक डॉक्यूमेंट बन गया आधार, एक डॉक्यूमेंट से दूसरा डॉक्यूमेंट बनाना बहुत आसान है, दो हजार रुपए और देता है, राशन कार्ड बन जाता है। वो राशन कार्ड बनाने वाला भी हमारा आपका कोई भाई होता है। और जब दो डॉक्यूमेंट हो गए, आधार और राशन कार्ड, तो तीसरा डॉक्यूमेंट बर्थ सर्टिफिकेट भी दो हजार रुपए में बन जाता है। जब वो भी बन गया, फिर दो हजार रुपए दिया, ड्राइविंग लाइसेंस भी बन गया। जब चार डॉक्यूमेंट बन गए तो दो हजार रुपए दिया, वोटर आईडी बन गया। अब आप करते रहो एनआरसी, कर लो आप एनआरसी।
भ्रष्टाचार के कारण सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे, सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे असम में एनआरसी हुई थी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे हुई थी, जस्टिस गगोई के ऑर्डर पे हुई थी, और असम की एनआरसी फेल हो गई, क्योंकि जब तक वो एनआरसी की पूरी प्रक्रिया हुई, घुसपैठियों ने घूस दे के आधार बनवा लिया, घूस दे के राशन कार्ड बनवा लिया, घूस दे के ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लिया, घूस दे के वोटर आईडी बनवा लिया, सब कुछ बनवा लिया। और जब रजिस्टर बनाने की बारी आई, लेखपाल पटवारी जाते हैं रजिस्टर बनाने के लिए, जब वहां गए उन्होंने फिर दो दो हजार रुपए पकड़ाया, घुसपैठियों का नाम उन्होंने रजिस्टर में जोड़ दिया। और लेखपाल पटवारी इतने चालाक थे कि उन्होंने सोचा अगर घुसपैठियों का नाम भी जोड़ दूंगा, असम के लोगों का भी नाम रहेगा, तो जब बाद में रजिस्टर कंप्लीट होगा तो जनसंख्या बढ़ जाएगी असम की। तो उन्होंने दिमाग लगाया, दिन भर में जितने घुसपैठियों का नाम रजिस्टर में जोड़ते थे उतने असम वालों का नाम निकाल देते थे। तो जब बाद में रजिस्टर बना तो घुसपैठिए असम के निवासी बन गए, जो असम के निवासी बन गए उनका रजिस्टर से नाम गायब हो गया। फिर हंगामा शुरू हुआ। और ये मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल जी के समय में हुआ है। और ये भी बता दूं, सर्बानंद सोनोवाल जी की पीआईएल से वहां पे एनआरसी लागू करने का ऑर्डर भी हुआ था। अब आप कल्पना करिए ये भ्रष्टाचार कितना बड़ा खतरा है। सर्बानंद सोनोवाल जी ने पीआईएल फाइल किया सुप्रीम कोर्ट से, यहां घुसपैठिए बहुत आ गए, इनको निकालो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है निकालो। भगवान के दया से सोनोवाल जी मुख्यमंत्री बन गए। अब जिसकी पीआईएल पे ऑर्डर हुआ वही मुख्यमंत्री बन जाए, कोई कोर कसर छोड़ेगा? भाई जो मेरे दिल का विषय है, अगर मेरी पी, मेरे पीआईएल फाइल किया जनसंख्या नियंत्रण कानून होना चाहिए और मुझ, मुझे मैं मंत्री बन जाऊं और मुझे जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने का काम मिल जाए, तो मैं तो पूरी दुनिया का सबसे बढ़िया अच्छा जो कानून होगा वो बनाऊंगा ना। तो भाजपा की सरकार में सोनोवाल जी के मुख्यमंत्री रहते हुए, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी और एनआरसी फेल हो गई, किसने फेल कराया? भ्रष्टाचार ने। और भ्रष्टाचार क्यों? कानून घटिया है। कभी गूगल करिएगा लॉन्गेस्ट सेंटेंसेस, भारत में आपको आज तक किसी भ्रष्टाचारी को सात साल से ज्यादा की सजा नहीं मिलेगी। इतने घोटाले, ए टू जेड घोटाले, ए टू जेड घोटाले, न किसी घोटालेबाज के हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त हुई, न किसी घोटालेबाज को आजीवन कारावास हुआ। क्यों? कानूनी नहीं है। आपको अगर देखना है तो अमेरिका में, जैसे पहले मैंने बताया, चिटफंड घोटाला किया एक लाख इकतालीस हजार साल, दस हजार साल, पंद्रह हजार साल, बीस हजार साल, ये पूरी मैं तो प्रिंट आउट निकाल के ले आया हूं। अगर आप गूगल करके देखेंगे अमेरिका में सजा कैसे कैसे हुई है, तो दस हजार साल, पंद्रह हजार साल तो बहुत नॉर्मल है, लाख लाख साल की सजा हुई है। इसीलिए कोई पैसा लेने से डरता है। दूसरा एक बात और बता दूं, भ्रष्टाचार एक अटैची में आप सौ रुपए की नोट रखिए और मान लीजिए एक करोड़ आता है, उस अटैची में अगर दो हज़ार की नोट रख दें तो कितो, कितने करोड़ हो गया? बीस करोड़। क्यों भैया, हुआ कि नहीं? एक अटैची में सौ रुपए की नोट रखने से अगर एक करोड़ आता है अटैची भरने से, तो दो हज़ार की नोट रखने से कितना हो गया? जितनी बड़ी करेंसी होती है उतना ज्यादा काला धन होता है, जितनी बड़ी करेंसी होती है उतना ज्यादा हवाला होता है, जितनी बड़ी करेंसी होती है उतना ज्यादा भ्रष्टाचार होता है। पूरी दुनिया में उठा के देख लीजिए, जिन देशों की करेंसी छोटी है वहाँ भ्रष्टाचार कम है, काला धन कम है, हवाला कम है। जिन देशों की करेंसी बड़ी है वहाँ भ्रष्टाचार ज्यादा है, काला धन है, हवाला ज्यादा है। और देश विरोधी गतिविधियों का रिलेशन काला धन, हवाला, भ्रष्टाचार से होता है। सीधा सीधा भ्रष्टाचार खत्म करिए, माओवाद खत्म, भ्रष्टाचार खत्म करिए, नक्सलवाद खत्म, भ्रष्टाचार खत्म करिए, खालिस्तान खत्म, भ्रष्टाचार खत्म करिए, धर्मांतरण खत्म, भ्रष्टाचार खत्म करिए, जिहाद खत्म, भ्रष्टाचार खत्म करिए, देश विरोधी लेख बंद हो जाएँगे, भ्रष्टाचार बंद करिए, ट्विटर पे फेसबुक पे जो लिखने वाले हैं खत्म हो जाएँगे, भ्रष्टाचार खत्म करिए, सड़क के किनारे जो अवैध निर्माण होता है ये बंद हो जाएगा। ये जो सड़क के किनारे आपको अवैध निर्माण दिखाई पड़ते हैं, जिसको हो जाने के बाद हटवाने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, हालत खराब हो जाती है। एक बार वहाँ पे सड़क के किनारे कोई निर्माण हो गया, उसको हटवाने में हालत खराब हो जाएगी। भाई साहब, वो जो आपको सड़क के किनारे अवैध निर्माण है वो फ्री में नहीं होता, उसमें लाख, डेढ़ लाख, दो लाख थानेदार को पहले पहुँच जाता है और थानेदार कह देता है कि एक हफ्ते का टाइम दे रहा हूँ, जितना निर्माण करना है कर लेना। मुफ्त में नहीं होता, फ्री में नहीं होता, आधी रात में होता है, लेकिन जानकारी में होता है। और कानून घटिया है, इसलिए थानेदार को भी पता है कि जब इस पे कुछ होगा नहीं और जब तक होगा तब तक मैं यहाँ से ट्रांसफर हो कहीं और चला जाऊँगा। कोई अकाउंटेबिलिटी है नहीं कि मेरे, मेरे थानेदारी रहते हुए कितने निर्माण हुए उसके लिए मैं पकड़ा जाऊँगा, ऐसा कुछ होना नहीं है। कोई अकाउंटेबिलिटी तो है नहीं। इस देश में अगर कानून अच्छे हो जाए, व्यवस्था अच्छी हो जाए, तो देश की आधी समस्याएँ अपने आप खत्म हो जाएँगी। लेकिन वो इसलिए ठीक नहीं हो रही हैं कि हम उस एंगल से जे देख ही नहीं रहे हैं, हम उस दिशा में जाके सोच ही नहीं रहे। समान शिक्षा लागू हो जाए, हमारा भाईचारा बढ़ेगा। हिंदू, हिंदू जो बटा हुआ है, गरीब आध-, अमीर के आधार पे, दलित पिछड़े के आधार पे, अपने आप नजदीक आ जाएगा। लेकिन नहीं हो पा रहा है। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं कोचिंग माफिया इसको करने नहीं दे रहे, स्कूल माफिया नहीं करने दे रहे। कठोर कानून इसलिए भी नहीं बन पा रहा है, डिमांड और सप्लाई का खेल है, हम डिमांड ही नहीं कर रहे।
मजदूर तो मजदूर डिमांड नहीं करेगा, किसान डिमांड नहीं करेगा, डिमांड तो वही लोग करेंगे जो आप लोग बैठे हुए। मध्यम वर्ग, मिडिल क्लास, अपर क्लास, सारी जो क्रांति होती पूरे देश में वही करता है। बेचारा किसान मजदूर तो अपने डे टू डे अफेयर में दिन भर मेहनत करता है, तीन सौ रुपये चार सौ रुपये कमाता, अपने काम में रहता है। तो मेरा आप सबके सब, आप सबसे निवेदन है कि इस दिशा में आप लोग सोचें, फेसबुक पे फ्रेंड बनाएं, पांच हजार की क्षमता होती सब लोग बनाएं, फेसबुक को राष्ट्रहित में यूज करें। और फेसबुक को राष्ट्रहित में यूज करने का सबसे बढ़िया तरीका है, जब आपको कोई समस्या नजर आए उसकी रूट का एनालिसिस करिए और उस पर लिख दीजिए। अगर आपको कहीं सड़क पे गड्ढा नजर आए तो लिखिए, रामनगर के फला वाले चौराहे पे सड़क फिर टूट गई, पिछले साल बनी थी, मूल कारण है घटिया कानून। आज यहां हुआ था। अच्छा, करप्शन जो है ना, ये दो तरीके का होता है, एक करप्शन बाय डिजाइन, एक corruption by default. Corruption by default क्या है? आप सड़क पे जा रहे थे, हेलमेट नहीं लगाया, पांच सौ रुपये आप, आपसे ले लिया सिपाही ने। आप कुछ जा रहे थे, कुछ किया, आप बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने गए, उसने बोले पांच सौ रुपये लाओ तब दूंगा। आप कहीं गए एफ आई आर लिखवाने के लिए, बोले जी सौ रुपये लाओ तब लिखूंगा। ये छोटा करप्शन है। बड़ा करप्शन क्या है?